नमस्कार। जब भी कोई शेयर्स या किसी बिजनेस ग्रुप के शेयर्स पे अच्छा मोमेंट होता है तो दोनों कैटेगरी के लोग उसमें इंटरेस्ट लेते हैं, एक तो इन्वेस्टर्स, दूसरे एनालिस्ट्स। और जब इन दोनों ग्रुप का एनालिसिस सेम लाइन पर हो, यानी ये दोनों ग्रुप सेम बातें करते हों, तो वो सही में फ़ायदेमंद शेयर होता है। कुछ दिनों पहले की न्यूज़ में भी ऐसा कुछ आया कि अदानी ग्रुप के शेयर्स के साथ कुछ ऑपरेटर प्ले हो रहे हैं। जब एनएसडीएल ने थ्री एफ के अकाउंट सीज किए, इन एफ ने अदानी ग्रुप में कम से कम 43,700 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया था अब तक। इसके बाद अदानी ग्रुप के शेयर्स में भारी फॉल देखा गया, मगर अब फिर एनएसडीएल ने कहा है कि एफ के अकाउंट्स को सीज नहीं किया गया और शेयर्स फिर ऊपर आ गए। यानी ये खबर देखकर जिन्होंने शेयर्स बेचा था उन्होंने थोड़ी जल्दबाजी कर दी थी। इसी तरीके से हर न्यूज़ का अलग-अलग पर्सपेक्टिव होता है। हमारी इस वीडियो में भी हम रिलायंस एडीएजी के शेयर्स के बारे में हर एक पहलू को डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके लिए हमारे साथ एंड तक बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए। चलिए अब देखते हैं एडीएजी ग्रुप के शेयर्स में हलचल क्यों हो रहा है। एडीएजी ग्रुप जिसके बॉस हैं अनिल धीरूभाई अंबानी, वो एफ आई ट्वेंटी ट्वेंटी के स्टार्ट से ही बहुत अच्छे रिटर्न दे रहे हैं। उसके शेयर्स में 63% से लेकर 192% तक का रिटर्न दिया है। ये वही कंपनी है जिसके ऑफिस के पीछे एफ आई में एक्वायर कर लिया गया था डेट नॉन पेमेंट के लिए। इस ग्रुप के 6 कंपनीज हैं, Reliance infra, Reliance power, Reliance capital, Reliance Naval, Reliance communication, Reliance home finance. Economics Time के दिसंबर 19 को एक आर्टिकल में एडीएजी ग्रुप के शेयर्स को टॉप वेल्थ डिस्ट्रॉयर कहा गया था, क्योंकि ये सारी कंपनीज डेट के चलते डूब गई थी। इनके साथ साथ इनके शेयर्स भी डूब गए थे। लेकिन जब अचानक से एफ आई ट्वेंटी ट्वेंटी के शुरू होते ही एडीएजी ग्रुप का शेयर्स ऊपर जाने लगा और अच्छा रिटर्न भी देने लगा, तो फिर सवाल ये आता है कि ग्रोथ का फ्यूल क्या है। अब आगे देखते हैं रिटर्न्स के पीछे का क्या रीज़न है। कोई भी कंपनी के शेयर्स का भाव गिरने का मेन रीज़न होता है आउटस्टैंडिंग डेट। तो आइए एक नज़र में एडीएजी ग्रुप के टोटल डेट को देख लेते हैं। टोटल डेट है 93,900 करोड़, आरकॉम डेट 35,600 करोड़, Reliance capital 38,900 crore, Reliance power 30,200 crore, Reliance infra 17,800 crore, Reliance Naval 700 crore. जो लोग अपनी आंखें मल रहे हैं, दूसरी बार नंबर्स को फिर से चेक कर रहे हैं, उसके लिए बता दूं कि ये सारे नंबर्स सही हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 के डेट के हिसाब से 93,900 करोड़ का रेट बना के रखा है रिलायंस एडीएजी ग्रुप ने। इसी वजह से लोगों ने सारे शेयर्स बेच दिए और सारे शेयर्स चवन्नी के दाम पर बिक गए थे। लेकिन एफ आई ट्वेंटी ट्वेंटी में रिलायंस ने एफर्ट लिया कि इस डेट को रिड्यूस करना है और इसी का एक हल्का सा इम्पैक्ट उनके शेयर्स में भी दिखा है।
एग्जाम्पल के तरीके से Reliance power ने 1325 करोड़ रेज करने की बात कही है। सवाल ये उठता है कि कैसे रेज होगा ये अमाउंट। Reliance power 59.5 crore equity shares, 73 crore of warrants equivalent of equity shares of equal number, इसको अपने पेरेंट कंपनी रिलायंस इंफ्रा को बेचेगी और इस 1325 करोड़ से अपना डेट रीपेमेंट करेगी। एफ आई ट्वेंटी टू में इनका टारगेट है कि इस डेट को 3200 करोड़ तक कम कर दें, लेकिन फिर भी टोटल डेट यानी 30,000 करोड़ के मुकाबले में 3200 करोड़ काफ़ी कम ही दिखता है। तो अब हम आगे देखते हैं कि एनालिस्ट इस बारे में क्या कहते हैं। जैसा हमें आपको बताया है कि एनालिस्ट और इन्वेस्टर्स को एक पेज पे होना एक कंपनी के शेयर्स के लिए अच्छी बात होती है, लेकिन एनालिस्ट का कहना यह है कि ए डी ए जी के शेयर्स के बारे में कि इन्वेस्टर्स फिलहाल अपना पैसा को संभाल कर रखें और अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप ऐसी कंपनी इन्वेस्ट करें जिसका फाइनेंशियल कंडीशन स्टेबल हो। अब इससे आप समझ सकते हैं कि क्या बोलना चाहते हैं एनालिस्टिक। बाकी आप खुद समझदार हैं। धन्यवाद।